हेई welcome back to our channel दोस्तो अचकी इस वीडियो मां बात काने वाल है how to active call wedding settings जब किसी के साथ phone पर बात कर रहे होते हैं और कोई आपको call करते हैं उस call के दोरण आपको call wedding का notification दिखाई देगा अगर एर settings off रहते हैं तो call के दोरण कोई call wedding notification नहीं आएगा और third person को आपका call भी जिवाता देगा इस features को activate करने के लिए सबसे पहले phone डालर में जाहिए डालर ओपेन करने के बाद three dotted line पर tap करके settings में जाना है call settings से कहीं सरे advanced call related features उपएक कर सकते हैं next supplementary service पर क्लिक करें supplementary service ओपेन ओने में थोरा समय लग सकते हैं तब तक integer कीजिए दोस्तों यहां पर दोनों sim cut के लिए अलाग-अला call wedding settings दी गई है by default यह on rate है अगर इन में से किसी settings off किया हुआ है तो उसे turn on कर दीजिए दोस्तों अब मैं आपको call करके दिखाऊंगा कि call wedding features कम कर रहे हैं की नहीं देखिए एक नमबर पर call चलने के बावजुद दूसरे नमबर से call आ रहे हैं तो दोस्तों इस तरीके से आप call wedding features का लाब उड़ा सकते हैं उम्मीद करता हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत हेलफूल था तो अमड़े वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत सुक्रिया